मैं आज इस पत्रकार वार्ता में आप सभी पत्रकार बंधुओं का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करती हूँ। और मेरे साथ सभी मंडल के अध्यक्ष, महामंत्री, उपाध्यक्ष, हमारे पूरे मंडल के पदाधिकारी जो आज यहाँ पे सम्मिलित हुए, उनका भी यहाँ पे धन्यवाद करती हूँ। मैं भाजपा जुब्बल नाउर कोटखाई मंडल की तरफ से माननीय मुख्यमंत्री महोदय जी का हम धन्यवाद करना चाहते हैं कि पहली बार प्रदेश में एक ऐसे मुख्यमंत्री, एक ऐसा ट्रांसपेरेंट पेरेंट नेतृत्व jairamthakur जी के रूप में हमको मिला है, जिन्होंने अभी हर एक वर्ग के लिए इतनी कल्याणकारी योजनाएँ जो माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने अभी 26 जनवरी के दिन जो किया है कि हर क्षेत्र के लिए, हर वर्ग के लिए जो मेनली मैं जो मुख्य योजना है उनके मैं आपके सामने जिक्र करना चाहूँगी। और मैं जुब्बल नाउर कोटखाई मंडल तथा भारतीय जनता पार्टी तथा समस्त जनता की ओर से भारतीय जनता पार्टी के आदरणीय jairamthakur जी का धन्यवाद भी करना चाहूँगी। जो सबसे पहले जो पेंशन, जो वृद्धावस्था पेंशन होती थी उसकी उम्र 80 वर्ष थी, तो माननीय मुख्यमंत्री और हमारी जो प्रदेश में उनके नेतृत्व में जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, उन्होंने उसकी जो आयु है वो 70 वर्ष कर दी है। और जो महिलाओं के लिए 65 वर्ष की जो आयु की है, इससे हमारी जितनी भी हमारे यहाँ पे महिलाएँ हैं पूरे प्रदेश में वो इस योजना से लाभान्वित होगी। और दूसरी तरफ जो भी कई जगह पे जो हमारा सालाना इनकम जो लगती थी वो 35,000 जो क्राइटेरिया था उसको बढ़ा के उन्होंने 50,000 कर लिया है। इससे बड़ी एक आम वर्ग के लिए एक बहुत बड़ी एक राहत जो मिली है। और उसके अलावा एक जो बहुत बड़ी बात माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो ये himachalpradesh में एक ऐतिहासिक फैसला है, आज तक कभी किसी ने नहीं किया है, कि जो उन्होंने 60 यूनिट बिजली जो फ्री करी है, क्योंकि बहुत सारे हमारे ऐसे गरीब परिवार है दूरदराज के क्षेत्र में जो बहुत कम बिजली या एक या दो बल्ब जलाते हैं, उनके लिए एक ये सौगात के रूप में होगा। और जो एक सौ पच्चीस रुपये प्रति दर के जो 1 रुपया किया है, ये भी एक बहुत ऐतिहासिक फैसला है। इसके अलावा स्वास्थ्य की उसमें हम अगर देखेंगे तो माननीय मुख्यमंत्री ने जो हमारी राष्ट्रीय एक योजना थी आयुष्मान भारत के तहत, जो उसमें जो कवर नहीं हो रहे थे, जो लोग छूट गए थे, तो माननीय मुख्यमंत्री ने himachalpradesh के लिए जो हिम केयर योजना जो शुरू की, इससे 5 लाख तक की जो आपका इलाज है वो फ्री होता है। ये एक आम वर्ग के लिए एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि जब आदमी घर में बीमार होता था उसके परिवार के लिए सबसे बड़ी दिक्कत ये होती थी कि कहाँ से पैसे का अरेंज करें। तो ये एक बहुत बड़ी मतलब जो लोगों को एक राहत मिली है। और इसके साथ साथ एक सहारा योजना जो माननीय मुख्यमंत्री के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने शुरू की है कि जो हमारे विकलांग जो है, जो उनको घर में उनको एक सुविधा देने के लिए, चाहे वो अपने लिए एक किसी को अपनी सेवा के लिए रख सकते हैं, उनके लिए सहारा योजना के रूप में जो दिया। और इसके अलावा कर्मचारी वर्ग के लिए भी तीन परसेंट का जो ये डीए अभी दिया है। इसके अलावा अगर हम शिक्षा के क्षेत्र में बात करें तो पीटीए और पैरा जो टीचर्स है उनके लिए भी पॉलिसी बनाई गई है। और अच्छी गुणवत्ता मतलब शिक्षा, अच्छी गुणवत्ता वाली शिक्षा के लिए जो आदर्श विद्यालयों के निर्माण के लिए भी, तो हम इन सब बहुत सारी, इसके अलावा किसान सम्मान निधि योजना है और बहुत सारी दूसरी योजनाएं हैं, जैसे गृहिणी सुविधा योजना है। कोई भी, मेरे ख्याल से हम ये बोलते हैं कि कोई भी ऐसा क्षेत्र, ऐसा घर नहीं है जहां पे भारतीय जनता पार्टी की सरकार द्वारा योजनाओं से लाभान्वित कोई भी व्यक्ति ना या परिवार ना हो। मतलब हर क्षेत्र में, हर परिवार में कोई ना कोई ऐसा लाभान्वित जरूर होगा जिसको भारतीय जनता पार्टी सरकार की जो योजना है उसके तहत उसको लाभ मिला हो। तो मैं इन सब इन सब के लिए मैं माननीय मुख्यमंत्री जी का, आदरणीय उनके नेतृत्व में जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार का मैं धन्यवाद करना चाहती हूँ। इसके अलावा जो माननीय मुख्यमंत्री जी ने जुब्बल नाउर कोटखाई के अंदर अगर हम बात करते हैं तो आज हम जुब्बल नाउर कोटखाई के पूरा प्रत्याशी के रूप में हमारा पूरा मंडल यहाँ बैठा है। तो हम पूरे मंडल की तरफ से पिछले एक साल के अंदर, पिछले तीन चार महीने में माननीय मुख्यमंत्री जी ने जुब्बल नाउर कोटखाई के अंदर इतने कार्य किए हैं, इतने मतलब हर क्षेत्र में, वो आपका कम्युनिटी सेंटर हो, आपका रेन शेल्टर हो, आपका महिला मंडल हो, आपका युवक मंडल हो, कोई भी वर्ग, कोई भी क्षेत्र ऐसा छूता ना रहा हो जिन जिनके लिए उनकी तरफ से कोई लाभ ना मिला हो। अगर हम बात करें कि पिछले चालीस वर्षों से जुब्बल नाउर कोटखाई में कांग्रेस का शासन था, यहाँ से दो दो मुख्यमंत्री कांग्रेस के रहे, लेकिन उसके बावजूद जुब्बल नाउर कोटखाई एक ऐसा क्षेत्र था जहां एक भी एसडीएम कार्यालय नहीं था। ये आदरणीय jairamthakur जी के नेतृत्व वाली भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने ये कर दिखाया कि यहाँ एक नहीं बल्कि जुब्बल के लिए अलग और कोटखाई के लिए अलग एसडीएम कार्यालय खोले गए। इसके लिए भी हम माननीय मुख्यमंत्री का, भारतीय जनता पार्टी सरकार का धन्यवाद करना चाहती हूँ। उसके अलावा हम अगर बात करें उबा देश की, तो इसके अंदर नौ पंचायतें आती है देवगढ़ से बागी तक। ये क्षेत्र दूर दराज का क्षेत्र था, तो यहाँ पर बड़ी वर्षों से लंबित, और ये कांग्रेस का गढ़ माना जाता था, और यहाँ पे वर्षों से जो लंबित मांग थी इनकी उप तहसील कार्यालय की, वो भी माननीय मुख्यमंत्री आदरणीय jairamthakur जी की नेतृत्व वाली भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने कर दिखाया है। इसके अलावा जो टीकर के अंदर अभी गुजांदली में आग लगी थी, क्षैणी में आग लगी थी, दो गांव जलकर राख हो गए, लेकिन वहां पर एक भी अग्निशमन केंद्र नहीं था। ये भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने आदरणीय jairamthakur जी के नेतृत्व वाली सरकार ने कर दिखाया है। इसके अलावा अगर हम हाल ही में बात करें कि इस बार बहुत अच्छी बर्फबारी हुई है और ये बागवानों के लिए बड़ी खुशी की बात है, लेकिन जहां ये अच्छी बर्फबारी के कारण हमारे बागवान किसान बहुत खुश हुए, हमारे सेब की फसल अच्छी आएगी, लेकिन उसके साथ साथ दिक्कतें भी बहुत हुई कि बहुत दूर दराज के क्षेत्र की जो हमारी रोड्स वगैरह वो बंद हुई। लेकिन मैं आपके माध्यम से मैं यहाँ एक बात कहना चाहती हूँ कि इतनी भारी बर्फबारी के बावजूद भी हमारी कोई सड़कें एक दो दिन से ज़्यादा बंद नहीं रही, बिजली की कहीं पे ज़्यादा कमी नहीं आई है।
लेकिन जो भी यहाँ पे काम हो रहे हैं वो भारतीय जनता पार्टी के माध्यम से हो रहे हैं। इसमें विधायक जो जुबल नाउर कोटखाई के कांग्रेस के विधायक हैं, मैं उनको आपके माध्यम से कहना चाहती हूँ कि झूठे श्रेय लेने का बिल्कुल भी काम ना करें, वो झूठा श्रेय ले, ले रहे हैं। हम जुबल नाउर कोटखाई में भारतीय जनता पार्टी की सीट हारे हैं, लेकिन जो सरकार है डबल इंजन की सरकार, वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। और जुबल नाउर कोटखाई के अंदर जो भी काम हो रहे हैं वो आदरणीय jairamthakur जी के नेतृत्व वाली भारतीय जनता पार्टी की सरकार द्वारा हो रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी की सरकार जुबल नाउर कोटखाई में हर एक क्षेत्र में विकास के लिए प्रतिबद्ध है और आ, सरकार कर भी रही है और आगे भी आ, जो काम हो गए वो भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में ही हो रहे हैं। इसके अलावा आज हमारी भाजपा जुबल नाउर कोटखाई की जो मंडल की बैठक हुई है, हम हमारे पास जो नौ महीने आ, जैसा कि आप सबको पता है कि चुनावी वर्ष है, हम आने वाले चुनावी वर्ष में प्रवेश कर चुके हैं, तो जो हमारा इन नौ महीनों का जो हमारा एजेंडा है वो हम आप सब लोगों के सामने इसके अलावा हम वो भी साझा करना चाह रहे हैं कि जो भारतीय जनता पार्टी जो हमने तीन बिंदुओं पे मुख्यतः जो अभी हमारे मंडल ने अभी हमने डिसाइड किया है, हम तीन बिंदुओं पे जो हमारा एजेंडा रहेगा। सबसे पहले जो हमारा काम होगा वो स्वास्थ्य पे होगा, जो हमारी हेल्थ है। तो अगर आप देखेंगे कि हमारी जो 65% आबादी युवाओं की है, तो वो जो हमारा युवा है, जैसे कि हम बात करते हैं आज का युवा कल का नेता, आज हमारा युवा वो हमारे देश का भविष्य है, हमारे समाज की धुरी है। तो जो आज हमारा युवा है वो नशे की गिरफ्त में जा रहा है। इसमें माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी अभी हाल ही में पीटर रॉक में एक बहुत बड़ा उनका एक कार्यक्रम हुआ था, वो भी इसके बारे में बहुत चिंतित है और इन्होंने इस नशा निवारण के बारे में मतलब हर उनको दिशा निर्देश दिए। तो हम इस बात को आगे बढ़ाते हुए जो हमारे क्षेत्र में भी ये बहुत समस्या आ रही है कि हमारे घर में हर घर में एक एक बच्चा है और वो हर एक बच्चा जो है हर गाँव में अगर दस बच्चे हैं तो चार पाँच बच्चे हमारी नशे की गिरफ्त में है। तो हेल्थ से रिलेटेड जो इशू है तो भारतीय जनता पार्टी मंडल जुबल नाउर कोटखाई ने इसके ऊपर एक व्यापक कार्यक्रम करने का सोचा है कि जो हमारा युवा मोर्चा है जुबल नाउर कोटखाई का, हम इनके माध्यम से हर एक पंचायत में हम एक योगा केंद्र खोलने जा रहे हैं। योगा केंद्र के माध्यम से हम हर क्षेत्र के, तो हमने हर क्षेत्र में प्रभारी भी नियुक्त किए हैं कि जितने भी इस तरह के जो हम योगा केंद्र खेलेंगे उसमें जो भी हमारे अपने यूथ को हम संगठित करके उस योगा केंद्र तक लाने की कोशिश करेंगे कि सबको योग के माध्यम से कि हो क्या रहा है कि जो आज का, का युवा है, जो आज का बच्चा है, वो बहुत शॉर्टकट शॉर्टकट मेथड अपनाना चाहता है। कि हम लोग कई बार देखते हैं कि कई लोग ऐसे होते हैं कि जो आदमी निखर के ऊपर आता है बहुत उससे कि वो मेहनत करके ऊपर बढ़ता है, लेकिन जो आज का युवा है उसमें धैर्य की कमी है, सहनशीलता की कमी है तो उसकी वजह से क्या होता है कि वो हर किसी भी चीज़ को पाना चाहता है, वो एक शॉर्टकट मेथड यूज़ करना चाहता है। उससे उसमें क्या होता है कि वो बहुत ज़्यादा उसमें टेंशन आ जाती है, टेंशन आ जाती है तो वो थोड़ा फ्रस्ट्रेट हो जाता है और डिप्रेशन में चला जाता है, जिसकी वजह से वो नशे की ओर बढ़ता है। तो हम लोग हमारा एजेंडे में ये रहेगा कि हम युवा मोर्चा के माध्यम से मंडल जो जुबल नाउर कोटखाई ने किया है कि हम योग केंद्र का एक वो करेंगे कि और वॉलंटियर्स को हायर करके कि हम हर एक पंचायत में हम युवाओं को योग के तहत हम उनके अंदर सकारात्मक जो वो है वो लाने की कोशिश करेंगे। और जब हमारी हेल्थ ठीक होगी, हमारा युवा, हमारा बच्चा स्वस्थ होगा तभी तो होगा। क्योंकि राजनीतिक क्षेत्र में हर एक राजनीतिक पार्टी का काम यही नहीं होता है कि वोट बटोरने का ही काम करे, लेकिन अगर हम एक राजनीतिक क्षेत्र में है, हमारी ये जो हमारी भारतीय जनता पार्टी, हमारे संगठन का भी ये मूल मंत्र है कि सत्ता प्राप्ति करना ही हमारा अंतिम लक्ष्य नहीं है, लक्ष्य नहीं है। हमारा लक्ष्य है व्यक्ति निर्माण, समाज निर्माण। ये भी भारतीय जनता पार्टी का एक मूल मंत्र है। जब तक हम अपने कर्तव्य को सही ढंग से नहीं करेंगे तब तक हम किसी अधिकार के अधिकारी नहीं कहलाएंगे। तो हमारा सबसे पहले कर्तव्य ये होगा कि जिसके लिए हम करना चाह रहे हैं आने वाली जनरेशन के लिए, तो आने वाली जनरेशन हमारा यूथ है। जब हमारा यूथ हेल्दी नहीं होगा, अच्छी सोच नहीं रखेगा, तो हम कैसे आगे काम कर पाएंगे। तो सबसे पहले काम हम यही करेंगे हेल्थ इशू पे कि नशा निवारण के लिए हम इस पे, और मैं आपके माध्यम से हर एक एनजीओज़ को, वॉलंटियर्स को, यूथ क्लब्स को, जो इस फील्ड में काम कर रहे हैं, हम उन सब के सुझाव भी आमंत्रित करते हैं कि जो इस फील्ड में हमारे को सुझाव देना चाहिए, हमारा सहयोग करना चाहे जिस भी रूप में, हम उन सबको भी आमंत्रित करते हैं। दूसरा जो हमारा फोकस रहेगा, जो दूसरा हमारा एजेंडा रहेगा, वो रहेगा काम पे। जो हमारा काम होगा वो बिजली, सड़क, पानी। विकास तो हमारा हर एक राजनीतिक पार्टी का एक मुद्दा होता है और हमारा भी है। तो हमारा नौ महीने में जो हमारा विकास का एजेंडा रहेगा वो हमारा बिजली, सड़क, पानी होगा, क्योंकि हमारे पास सरकार ने बहुत विकास किया। जुब्बल नाउर कोटखाई के अंदर जितना भी विकास हुआ वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार के समय ही हुआ है। और आगे भी हम जो विकास एक निरंतर प्रक्रिया है, हम उसको आगे भी करना चाहेंगे। लोग हमारे पास नहीं आएंगे। हमने इस तरह का आज यहाँ पे मॉडल भारतीय जनता पार्टी जुबल नाउर कोटखाई ने यहाँ पे तैयार किया है कि हमने हर क्षेत्र में अपने, हर पंचायत में अपने प्रभारी नियुक्त किए हैं, जो अपने हर क्षेत्र की, जो उनकी अपनी पंचायत की जो उनकी मूलभूत सुविधाएं हैं, जो आवश्यकता है, हम लोगों को देने की कोशिश करेंगे। क्योंकि हर अभी भी हमारी पंचायत में कुछ ऐसे क्षेत्र है, कुछ ऐसे गांव हैं जो अभी सड़कों से वंचित हैं, जहां तक बिजली और पानी की सुविधा वहां तक, वहां पर नहीं है। तो हम कोशिश करेंगे कि हम वो लोगों की छोटी छोटी ज़रूरतें हैं उनको पूरा करने की कोशिश करेंगे, जो लोगों की मूलभूत सुविधा आवश्यकता और हम सरकार के माध्यम से उन तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। दूसरा जो हमारी इकोनॉमी है वो हमारे सेब पे आधारित है। तो सेब जो है वो हमारी रोजी रोटी है और इसके रख रखाव के लिए और इसके बेटरमेंट के लिए जो कुछ हम कर पाएंगे तो वो भी हम मतलब सरकार के समक्ष हम वो समस्याएं रखेंगे और जो भी हम इससे रिलेटेड जो भी इश्यूज होंगे, जो भी काम होंगे, उसको हम प्राथमिकता के आधार पे करेंगे। दूसरी मैं एक बात और कहना चाहूँगी कि जैसे कोविड काल में हमारा बहुत सारे यूथ जो थे वो बाहर काम करते थे, तो कोविड के चक्करों में सारे यूथ घर में बैठ गया है। एक बेरोजगारी वाला जैसा जो माहौल वातावरण पूरे क्षेत्र में है, तो हम चाहते हैं कि हमारा क्षेत्र जो है ये बहुत सुंदर है और यहाँ पे टूरिज्म की बहुत अपार संभावनाएं हैं। तो हम चाहते हैं कि होम टूरिज्म के माध्यम से हम अपने युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने की कोशिश करें और ताकि लोगों का रोजगार की सुविधा भी बढ़े और हमारा क्षेत्र जो है ये टूरिज्म की दृष्टि से भी विकसित हो। जो तीसरा हमारा मेन मकसद, जो हमारा मेन मुद्दा है, वो हमारे महिला, जो हमारा विंग है महिला मोर्चा, हम हर एक घर को हिंदू घर बनाना चाहते हैं। हम लोग चाहते हैं कि हर एक घर में वो संस्कार वापस आए जो पहले, क्योंकि हमारे क्या हो गया कि यहाँ पे हमारी इकोनॉमी सेब की वजह से हमारे लोग थोड़ा पाश्चात्य सभ्यता के पीछे भागना शुरू हो गए थे। तो हम चाहते हैं कि दोबारा हम अपने संस्कार में वापस आए। हमारी जो आधी आबादी जो हमारी महिला है वो हिंदू संस्कृति की रक्षक है। हम उनके माध्यम से, जो हमारा महिला मोर्चा है, हम उनके माध्यम से हम चाहते हैं कि एक हिंदू संस्कृति का प्रचार प्रसार हम उनके माध्यम से करें सनातन धर्म के लिए, हम कि वो अपने बच्चों को ये शिक्षा दीक्षा दे, एक नैतिक मूल्य की शिक्षा वो उनको दे कि हर घर में रामायण का पाठ हो, बच्चों को हनुमान चालीसा पढ़ाया जाए और बच्चों को मंदिर जाने की जो वो मतलब शौक डेवलप किए जाएं, ताकि और एक हमारे पास ये राष्ट्रीय एजेंडा भी आया कि हम महामृत्युंजय जाप जो है वो हर मतलब एक ब्लॉक लेवल पे या पंचायत लेवल पे करें। तो हमारा ये एक एजेंडा ये भी है कि हम महिलाओं, जो हमारा महिला मोर्चा है, कि हम उनके माध्यम से कि हम इस तरह के कार्य करें कि जब हमारा एक घर अच्छा होगा तो हमारा एक परिवार अच्छा होगा, जब परिवार अच्छा होगा तो समाज अच्छा होगा, जब हमारा समाज अच्छा होगा तो ऑटोमेटिकली हमारा देश भी अच्छा होगा। तो हम इन बिंदुओं पे जो हमारा ये 9 महीने का जो एजेंडा है, हम इन इन एजेंडे पे हम काम करेंगे। और मैं आपके माध्यम से मैं सभी के सुझाव भी, जो भी कोई आपके वॉलंटियर्स है या कोई भी एनजीओ जो इस पे हमारा सहयोग करना चाहिए, तो हम उनको भी, उनके सुझाव और उनका सहयोग भी हम आमंत्रित करते हैं। और बाकी मैं आपके माध्यम से धन्यवाद करना चाहती हूँ अपने आदरणीय जयराम ठाकुर जी की, भारतीय जनता पार्टी की सरकार का, कि आगे जो अभी तक उनने काम किए, आगे भी जो जुबल नाउर कोटखाई में विकासात्मक कार्य होंगे उसके लिए हमारी सरकार प्रतिबद्ध है और करेगी। और हम भी मतलब जितना 1 साल 9 महीने का हमारे पास टाइम है, हम यही कोशिश कर रहे हैं कि हम हर क्षेत्र में जाए और हम क्षेत्र का समान रूप से विकास करें और लोगों को मुख्यधारा से जोड़े। आप सब लोग यहाँ पे आए, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
नीलम जी, कुछ सवाल जो है वो हम आपसे ज़रूर लेना चाहेंगे। और पहला सवाल ही आपने कहा कि जुब्बल नावर कोटखाई में भाजपा की सरकार में बहुत काम हुआ है, चाहे वो दो दो एसडीएम कार्यालय जिनका आप जिक्र कर रही हैं, चाहे वो तहसील का आप जिक्र कर रही हैं और फायर टेंडर का आप जिक्र कर रही हैं, ये सारी जो घोषणाएं हैं वो चुनाव से पहले भी हो गई थी, लेकिन बावजूद उसके भाजपा को एक बहुत बड़ी हार यहाँ देखनी पड़ी है। क्या वजह मानते हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने जुबल नाउर कोटखाई में जो यहाँ पे काम किया, बहुत ज़्यादा काम किया। मैंने अभी आपको बताया है कि यहाँ पे दो दो एसडीएम कार्यालय खोले गए। हार के पीछे बहुत सारे कारण थे और मैं उसमें कोई ज़्यादा चर्चा नहीं करना चाहूँगी, लेकिन जो भी है भारतीय जनता पार्टी अभी भी प्रतिबद्ध है काम करने के लिए, इस हार के बावजूद भी। मैंने आपको जैसे भी पहले बोला कि हम सीट हारे हैं लेकिन सरकार अभी हमारी है, तो हम उस हार के ऊपर भी हम मंथन कर रहे हैं कि इसके पीछे क्या कारण है और कोशिश करेंगे कि आगे हम जो हमारी पार्टी है वो आगे मतलब इस हार पे मंथन करके हम एक सकारात्मक उसमें पहुंच रही है। और आने वाले टाइम में मैं आपको ये आश्वस्त करना चाहती हूँ कि 2022 में हिमाचल में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी और जुब्बल नाहर कोटखाई में निश्चित तौर पर जो विधायक जाएगा वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार का ही जाएगा।
दूसरा सवाल यह है कि आपने कहा कि आप अगर देखें चुनाव के बाद भाजपा में जो है बड़े सारे पदों पर नए लोगों को मौका दिया गया, कुछ जो लोग थे उन्हें पदों से हटा दिया गया, वो लोग क्या आपके साथ हैं या फिर हम यूं समझें कि जिन लोगों को हटा दिया गया क्या वो भारतीय जनता पार्टी के लोग नहीं थे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बात कहना चाहूँगी कि हमने किसी को पद से नहीं हटाया है। और ऐसा होता है, देखो परिवर्तन संसार का नियम है, प्रकृति का नियम है। कल वो लोग थे, आज ये लोग हैं, आने वाले कल कोई और लोग होंगे। अब संगठन को चलाने के लिए हर ये संगठन जो होता है तीन साल के लिए बनता है, तीन, हर तीन साल के बाद नए लोग बनते हैं। तो किसी को पद से नहीं हटाया है, नए लोगों को मौका मिला है, लोग काम कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी निरंतर काम करती है। ये संगठन की यही जो हमारे संगठन का जो संगठन इसी तरह काम करता है और आगे भी हम इसी तरह काम करते रहेंगे।
और मैम आपने बात की अभी कि दो दो एसडीएम ऑफिस मिले हैं और यहाँ पर बीडीओ ऑफिस भी खुला है।
हाँ जी।
घोषणा ये चुनाव से पहले हो चुकी थी, आपने खुद ही बताया, तो अब काफ़ी समय हो चुका है, एसडीएम ऑफिस तो खुल गया मगर एसडीएम साहब तो ठियोग वाले ही एक दिन ही यहाँ पे आते हैं।
देखिए, ऐसा नहीं है कि एसडीएम साहब ठियोग वाले, हम अभी हमारा कोटखाई में भवन बन के तैयार नहीं हो, नहीं हुआ है। जैसे ही हमारा भवन बन के तैयार हो गया वहाँ भी एसडीएम बैठेंगे। और यहाँ पे जैसे ही अभी थोड़ा अभी चुनाव की दृष्टि से सरकार अभी बिजी है, उत्तराखंड में चुनाव है, पंजाब में चुनाव है, जैसे ही चुनाव से हट के आते हैं तो बहुत जल्दी यहाँ भी एसडीएम बैठ जाएंगे। और ये कोई चुनावी घोषणा नहीं है, हमारी जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है जो बोलती है वो करती है और ये चुनावी घोषणा नहीं है, ये परमानेंट यहाँ पे एसडीएम बैठ बैठेंगे और बैठ गए हैं।
बैठे।